हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने दो तरह की सैलेड रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो इसे बनाने के लिए देखिए कि किस तरह से बनाते हैं। पहले हम मसाला प्याज बनाएँगे और उसके बाद हम मूली का कस बनाएँगे। ये मैंने बड़े साइज़ की प्याज ली थी और इसके मैंने मोटे मोटे छल्ले बना लिए हैं और इसको अच्छे से मैंने धो भी लिया है। धोने के बाद इसके ऊपर मैंने आइस क्यूब डाली है। अब मैं इसमें पानी भर के रख दूँगी आधा घंटे के लिए। आधा घंटे बाद हम इसका सारा पानी निकाल देंगे। आधा घंटा हो गया है और इसका मैंने सारा पानी निकाल दिया है। नमक, चाट मसाला, देगी लाल मिर्च और लाल मिर्च पाउडर, ये सब हम एक साथ मिक्स कर देंगे और कटी हुई प्याज के ऊपर इसमें हम डालेंगे। ऊपर से हम नींबू डाल देंगे। अब ये हमारी मसाला प्याज बनकर तैयार हो गई है। मसाले अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं कोई भी मसाला। अब हम मूली का कस बनाएँगे। इसके लिए मैंने दो मूली ली थी। अच्छे से निचोड़कर इसका सारा पानी निकाल दिया है। नमक स्वाद अनुसार, थोड़े से अनार के दाने, एक नींबू, चार से पाँच हरी मिर्च और थोड़ा सा अदरक बारीक कटा हुआ। सबसे पहले हम अदरक और हरी मिर्च को मूली के साथ डाल देंगे, मिक्स कर देंगे। इसके ऊपर ही हम नमक और अनार के दाने डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसके ऊपर नींबू का रस भी डाल देंगे। जितना भी खट्टा पसंद हो उसके हिसाब से नींबू का रस डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे, उसके बाद सर्व करेंगे। अब ये हमारा मूली का कस भी बनकर तैयार हो गया है। अब ये मेरी दोनों तरह की सैलेड रेसिपी बनकर तैयार हो गई हैं। Thank you.